वेरिफिकेशन कोड हमारे पास आ गया है इस शोईंग 1371 हम उसी में जाएंगे और इसमें 1371 डाल देंगे ओके कर देंगे रेजिस्टर सक्सीड का मेसिज आ गया और लॉग इन हो गया इस तरह से इनीशेल आपका अकाउंट लॉग इन दिखाएगा अब इसमें हमें DVR को एड करना है वो ही DVR जो हमने कनेक्ट किया था एड नाउ पर क्लिक करेंगे अब इसमें यह होगा अगर आपका DVR LAN में कनेक्टेड होगा लोकल एडिया नेटवर्क पे तो वो आटमेटिकली टिक कर लेगा अगर बाइतरस नहीं होगा तो हम एड बाइसी लबर भी कर सकते हैँ अब हमारा DVR आटमेटिकली डिटट होगा इससने क्लिक करते हैं क्लिक करते ही हमसे बोलेगा कि वेरिफिकेशन कोड डाल यह वेरिफिकेशन कोड कहा होता है DVR की बॉड़ी के पीछे स्टीकर पर लगा होता है हमने देखा कि इसका वेरिफिकेशन कोड कितना है इसका है FPRUHH और यही वेरिफिकेशन कोड हम इसमें डाल देंगे FPRUHH और OK कर देंगे So it is showing device added ओके यह DVR इसमें डिटेक्ट कर लिया यह DVR का सीरेल नंबर था यह कह रहा है डिवाइस को आप नाम दे सकने है अगर आप चाहें तो नाम दे सकने है अदरवाइस यह बाइडिपॉल्ट यह नाम लेकर चलेगा ओके वन डिवाइस एड़ेट दिखा रहा है अब आम इससे यहां से एड़ेट कर सकते हैं अब इसको मोबाइल पर देखने के लिए नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा